नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का StudyGlows पर। आज हम लोग 22 से लेकर 30 नवंबर तक PIB news analysis को कवर करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि हम लोग वीकली न्यूज एनालिसिस को कवर करते हैं और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये तमाम उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि मेंस का एग्जाम देने जा रहे हैं या प्रीलिम्स के अंदर एक बहुत अच्छे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए तैयार हैं। जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस आप लोगों ने देखे होंगे, वहां पर PIB news analysis आपके लिए बहुत ज्यादा यूटिलाइज हो सकता है। इसके साथ में ही वन डे एग्जाम्स में भी आपको काफी हेल्प करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग PIB news analysis को, और आज आपको कुछ नया ही सीखने को मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं नवंबर के लास्ट वीक की, जो कि 22 से लेकर 30 नवंबर तक रहा है। आप लोग मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, दीपक इंदौरा ऑफिशियल। यहाँ पर आप लोग को लेक्चर की पीडीएफ मिल जाती है और, और भी कई लेक्चर जो है वो आप लोग को यहाँ पर अवेलेबल करवाए जाते हैं। आज जिन टॉपिक्स के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं उसमें जनसांख्यिकी में परिवर्तन, चेंजेस इन डेमोग्राफी, भारत में पहली आत्महत्या रोकथाम नीति यानी कि India first suicide prevention policy के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बेसिकली आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल सुसाइड, सुसाइड की जो टेंडेंसी है वो काफी ज्यादा बढ़ती जा रही है और इसके पीछे बेसिक रूट रीजन जो है वो है टेंशंस। टेंशंस होती है इकोनॉमिकली या फिर सोशली। आगे हम लोग बात करेंगे election commission commissioner should not be a yes man Supreme Court. Supreme Court ने कहा कि चुनाव आयुक्त को यस मैन जो है वो नहीं होना चाहिए। फिर हम लोग बात करेंगे इंडिया ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते की, ईसीटीए की हम लोग बात करेंगे और रिसेंटली इसको मंजूरी दी गई है। संविधान दिवस की भी हम लोग बात कर रहे हैं जो कि 26 नवंबर को मनाया जाता है। संविधान दिवस क्या वाकई में संविधान दिवस था या फिर इससे पहले ये किसी और रूप में मनाया जाता था? तो 2015 के अंदर संविधान दिवस जो है वो मनाना शुरू हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन डे, लेकिन इससे पहले ये विधि दिवस के रूप में लॉ डे जो है वो मनाया जाता था। इसके बाद में हम लोग बात करेंगे जीएम क्रॉप्स के बारे में, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स हैं उसमें जीएम मस्टर्ड की बात करेंगे कि जीएम सरसों जो है वो वाकई में इतना जल्दी जो है वो क्यों लाया जा रहा है, क्या इसके पीछे रीजंस हैं, वो तमाम घटनाक्रम जो है वो हम लोग यहाँ पर जिक्र करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे चेंजेस इन डेमोग्राफी, जनसांख्यिकी में क्या परिवर्तन हुआ है। कॉन्टेक्स्ट देखेंगे, what factors are behind this shift, implications of these demographic changes, conclusion, population control measures, background. चलिए सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट देखते हैं। 2022 में चीन पहली बार अपनी आबादी में पूरी तरह से गिरावट दर्ज करेगा और ये तो आपको पता ही होगा कि एक वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2023 के अंदर इंडिया जो है वो सरपास कर देगा चाइना को। तो 2023 में भारत की जनसंख्या संयुक्त राष्ट्र के द्वारा 1.428 बिलियन तक पहुंचने का अनुमान है और चीन की है 1.425। तो ये अनुमान है यूनाइटेड नेशंस का कि 2023 तक जो है वो हम चाइना को सरपास कर देंगे।
चाइना के अंदर जो मॉर्टेलिटी रेट है, उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है। मॉर्टेलिटी रेट हम लोग किसको कहते हैं? जैसे मान लीजिए कि जन्म के समय जो बच्चे जीवित बचते हैं ज़ीरो टू फाइव ईयर और जितने बच्चों की मृत्यु होती है, उसको हम लोग कहते हैं कि प्रत्येक जीवित जन्म पर मृत्यु होने वाले बच्चों की संख्या जो है, उसके अंदर हम लोग काउंट करते हैं मॉर्टेलिटी रेट को। तो बेसिकली शिक्षा के स्तर में जो है एजुकेशन लेवल उसमें इंक्रीज हुआ है। सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं या फिर टीकाकरण जो कार्यक्रम है, वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट जो है वो देखने को मिला है और इसी के कारण जो मॉर्टेलिटी रेट है वो काफ़ी ज़्यादा गिर गई है। फिर हम लोग बात करें जन्म के समय जीवन प्रत्याशा जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी, वो अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। 1950 से 2020 के बीच में यह चीन के लिए 43.7 से 78.1 ईयर जो है वो हो चुकी है। अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो इंडिया के लिए जो है वो 41.7 से 71.1 जो है ईयर हो चुकी है। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी भारत के अंदर भी जो है वो इंक्रीज हुई है। यही नहीं, अगर हम लोग बात करें रिप्लेसमेंट लेवल की, टीएफआर रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी माना जाता है। सीधे तौर पर अगर हम लोग समझें तो दो बच्चों वाली एक महिला मूल रूप से खुद को और अपने साथी को दो नए जीवन से बदल देती है। बेसिकली जब दो बच्चे हो जाते हैं किसी भी पेयर के, उसके बाद में वो कहीं ना कहीं ये सोचता है कि नहीं, अब जो है वो जो है सफिशिएंट है। लेकिन जितने भी बच्चे होते हैं, ठीक है, शिशु अपनी प्रजनन क्षमता का एहसास कराने के लिए जीवित जो है वो नहीं रह सकते हैं। तो बेसिकली टीएफआर जो है वो ये गिना जाता है कि रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी, मतलब देखिए आप लोग इस चीज को समझेंगे कि two childrens basically replace her self and her partner with two new lives, यानी कि दो नए बच्चे जो हैं उनके स्थान पर दो और नए बच्चे जो हैं वो जन्म लेते हैं। भारत में टीएफआर पहले से ही नीचे जो है वो रिप्लेस हो चुका है, लेकिन जो जनसंख्या में पूर्ण गिरावट शुरू होने से कुछ पीढ़ियों का समय जो है अभी और लगेगा। चीन में टीएफआर पहली बार 1991 में रिप्लेस जो है उसके नीचे चला गया था, यानी कि दो बच्चे मान लीजिए जन्म ले रहे हैं और उनके बदले पर दो बच्चे और नए जन्म ले रहे हैं, उसको टीएफआर कह रहे हैं। अगर मान लीजिए कि कम होता है कि मान लीजिए अभी दो बच्चे जन्म ले रहे हैं और बाद में केवल एक बच्चा जन्म ले रहा है, तो हम लोग कहते हैं कि टीएफआर जो है वो नीचे चला गया है। और भारत के अंदर जो पहले तीस साल पहले टीएफआर था, वही अब जो है वो अब 2022 में देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग इस चार्ट के अंदर देखें तो ऑल इंडिया के अंदर अगर पूरे भारत में हम लोग देखें तो 1991 के बाद में 3.4 जो है वो फर्टिलिटी रेट रही है, लेकिन अब 2021 की बात करें तो फर्टिलिटी रेट जो है वो दो प्रतिशत तक आ गई है। ठीक है, अब हम लोग अगर रूरल और रूरल और अर्बन सेक्टर में भी बात करें तो आप लोग देख सकते हैं अभी वर्तमान में 2.1 है रूरल सेक्टर के अंदर और अर्बन में है 1.6। तो यहाँ पर आप लोग जो है वो गिरावट देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिलेगी और यहाँ पर भी। तो हम सीधे तौर पर ये अंदाजा लगा सकते हैं कि फर्टिलिटी रेट यानी कि जो जन्म दर है उसमें कहीं ना कहीं कमी जो है वो दर्ज की गई है, मतलब पॉपुलेशन पर हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं। लेकिन फिर भी यूनाइटेड नेशंस ने ये कहा है कि 2023 तक हम लोग चाइना को सरपास कर देंगे। जितनी भी कामकाजी महिलाएँ हैं, अगर चाइना की हम लोग बात करें तो जितनी भी वर्किंग वुमेन्स हैं उनकी आबादी के अंदर, वर्किंग ग्रुप के अंदर, चाहे वो ठीक है, तो उनके अंदर जो है वो गिरावट दर्ज की गई है। ये बेसिकली एक विस्कस साइकिल जो है वो बनाता है, जिसमें जितने भी डिपेंडेंट जो पीपल हैं उनको करने, काम करने के लिए लोगों की संख्या कम हो जाती है, लेकिन आश्रितों की संख्या बढ़ने लग जाती है। जैसे मान लीजिए कि माता पिता हैं, वो अपने बच्चों पर आश्रित रहते हैं, तो आश्रितों की संख्या जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जाती है, काम करने वाले लोगों की संख्या घटती जाती है। चाइना के अंदर हुआ है ऐसा। तो भारत के पास एक डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है वो प्राप्त करने का अवसर है। अगर हम लोग ओवरऑल जनसंख्या में बात करें तो जितनी भी कामकाज उम्र आबादी है उसका केवल 2007 में 50 प्रतिशत को पार कर गया और 2030 के मध्य सत्तावन प्रतिशत तक जो है वो पहुँच गया। यानी काम करने वाले लोगों की संख्या जो है, अगर हम लोग 2007 में देखें तो 50 प्रतिशत थी। अगर किसी फैमिली के अंदर 10 लोग हैं तो 5 लोग काम करते थे, लेकिन अब जो है वही नंबर जो है वो 5 से बढ़कर 6 हो चुका है। लेकिन अगर हम लोग डेमोग्राफिक डिविडेंड में देखें तो इसका लाभ यूथ को जो है वो ज़्यादा मिला है। इसके लिए रोजगार के सार्थक अवसर जो है वो उस पर निर्भर करता है। तो अगर डेमोग्राफिक डिविडेंड का अगर हम लोग लाभ देखे चाहे, देखना चाहें तो एम्प्लॉयमेंट के अंदर भी आप लोगों को मिलता है। तो यहाँ पर ये ग्राफ जो है, चार्ट आप लोग को दिख रहा है, percent share of population age 20 to 59। तो अगर हम लोग चाइना और इंडिया का कंपेयर करें तो जिनकी एज ग्रुप 20 से लेकर उनसठ ईयर है, 59 ईयर्स है, उसमें आप लोग पाएँगे कि 2050 तक जो है वो चाइना जो है वो तो नीचे की तरफ जा रहा है, लेकिन इंडिया जो है वो बहुत आगे बढ़ जाएगा। तो ये गैप जो है, जो आप लोग गैप देख रहे हैं, ये बहुत ह्यूज गैप है। इसको कवर करना इंडिया के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा 2050 तक। अभी हम लोग कहाँ पर खड़े हैं? अभी हम लोग जो है इस जगह पर खड़े हैं। हमारी जो पोजीशन है वो अभी इस जगह पर है 2022 के अंदर, लेकिन 2025 आते आते दोनों बिल्कुल इक्वल हो जाएँगे इन पॉपुलेशन, ठीक है, और फिर इंडिया जो है वो आगे निकल जाएगा। तो भारत को यूएन पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जल्दी ही कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर हम लोग कंक्लूजन की बात करें तो आगे बढ़ते हुए भारत के पॉलिसी मेकर जो है उनके सामने डेवलपमेंट को लेकर बहुत सारी चैलेंजेस जो है वो आने वाले हैं, जो एग्रीकल्चर के बाहर रोजगार जो है वो पैदा करता है। मतलब अगर एग्रीकल्चर को हम लोग अगर छोड़ दें तो भारत के अंदर बहुत कुछ जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर देगा। खेतों से अतिरिक्त श्रम को एक ऐसे क्षेत्रों में रोज़गार मिलना चाहिए जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग और मॉडर्न फैसिलिटीज़ जो है, जैसे हम लोग बात करें प्रोडक्टिविटी की, वैल्यू एडिशन की, एवरेज इनकम की, तो ये जो है वो औसत आय से अधिक है, ठीक है। अगर हम लोग पॉपुलेशन कंट्रोल मेजर्स की बात करें तो उन्नीस सौ बावन में एक जनसंख्या नीति की समिति की स्थापना की गई थी। हालाँकि शुरुआती 50 के दशक में बनाई गई नीतियाँ काफ़ी हद तक मनमानी थी और इसलिए सफल नहीं हो रही थी। दूसरी पंचवर्षीय योजना में परिवार नियोजन क्लिनिकों की संख्या में वृद्धि हुई, लेकिन उनमें से अधिकांश शहरी क्षेत्रों में थे, इसलिए पर्याप्त परिणाम नहीं दे पाए। सरकार ने तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान कॉपर टी अपनाने के लिए एक परिवार नियोजन विभाग की स्थापना भी की और इसे बढ़ावा भी दिया था। लेकिन अगर हम लोग फॉर्मली देखें, फॉर्मली या इनफॉर्मली देखें, नॉन फॉर्मल देखें, तो दोनों माध्यमों से महिलाओं के साक्षरता स्तर में जो है सुधार करना है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि भारत के अंदर जो सुसाइड सुसाइडल टेंडेंसी बढ़ती जा रही है, लेकिन इसके लिए सरकार ने कुछ अहम कदम उठाए हैं। तो इसको प्रिवेंशन के लिए क्या पॉलिसीज़ भारत ने अपनाई हैं, उनका हम लोग ज़िक्र करने जा रहे हैं। क्या कॉन्टेक्स्ट है, data on suicide in India और हाईलाइट्स ऑफ़ द पॉलिसी. आत्महत्या की रोकथाम के लिए डब्ल्यूटीओ ने, सॉरी डब्ल्यूएचओ ने दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में रणनीति के अनुरूप स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने देश में अपनी तरह की पहली राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति जो है उसकी घोषणा की है। भारत में हर साल एक लाख से अधिक लोग आत्महत्या करते हैं और यह 15 से 29 वर्ष की श्रेणी में शीर्ष जो है, मतलब ज़्यादा जो है वो कैटेगरी कौन सी है, 15 से लेकर 29 वर्ष की है। क्योंकि ये एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जो इंसान के लिए ट्रांजिशनल होता है। इसमें इंसान की सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं वो चेंज होती हैं और अगर कोई भी व्यक्ति इनको झेल नहीं पाता है, इनका सामना नहीं कर पाता है, तो उसके अंदर सुसाइडल टेंडेंसी जो है वो बढ़ने लगती है। अगर हम लोग पिछले तीन वर्षों की बात करें तो आत्महत्या की दर प्रति एक लाख की जनसंख्या पर 10.2 से बढ़कर 11.3 प्रतिशत जो है वो हो चुकी है, ठीक है। मतलब ये मान सकते हैं हम लोग एक लाख पर जो है लगभग 10 लोग जो है वो क्या करते हैं, आत्महत्या करते हैं। आत्महत्या के सबसे आम कारणों में पारिवारिक समस्याएँ हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स हैं, बीमारियाँ हैं, ये भी इसमें शामिल हैं। और सभी मौतों में इनका हिस्सा जो है पारिवारिक समस्या के कारण 34 परसेंट जो है वो आत्महत्या करते हैं और 18 परसेंट कोई बीमारी के चलते जो है वो सुसाइड करते हैं। 2030 तक आत्महत्या मृत्यु दर में 10 प्रतिशत की कमी लाने के लिए समयबद्ध कार्य योजना जो है वो ज़रूरी है और मल्टी जो डायमेंशनल है वो वर्क करने की भी ज़रूरत है। मल्टी सेक्टोरियल कोलैबोरेशन जो है वो इसके लिए ज़रूरी है। अगले तीन वर्षों के भीतर आत्महत्या के लिए प्रभावी निगरानी तंत्र जो है वो भी स्थापित करना है। अगले पाँच वर्ष के भीतर जिला मानसिक यानी पॉलिसीज़ की हम लोग बात कर रहे हैं कि अगले पाँच वर्ष के अंदर मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम के माध्यम से आत्महत्या रोकथाम सेवाएँ प्रदान करने वाले मनोरोग, बाह्य रोगी विभागों की स्थापना करें। अगले आठ वर्षों के भीतर सभी शैक्षणिक संस्थानों में एक मानसिक कल्याण पाठ्यक्रम जो है वो भी शुरू किया जाए। मतलब integrated a mental well being curriculum in all educational institutions within the next eight years. आठ आठ साल के अंदर जो mental wellbeing curriculum activities है, उनको बढ़ाई जाने की ज़रूरत है। आत्महत्याओं की जिम्मेदार मीडिया रिपोर्टिंग और आत्महत्या के साधनों तक पहुँच को प्रतिबंधित करने के लिए दिशा निर्देश विकसित करें। आत्महत्या की रोकथाम के लिए सामुदायिक लचीलापन और सामाजिक समर्थन जो है वो भी विकसित करें। तो ये पॉलिसी की कुछ हाईलाइट थी जो कि आपको एग्ज़ाम में आ सकती हैं। आप लोग इसको मेंस में आंसर राइटिंग के दौरान इंप्लीमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को कुछ डेटा जो है वो उस आंसर के अंदर पुट करना पड़ेगा कि जैसे 15 टू 29 इयर्स जो एज है उनकी आजकल सुसाइडल टेंडेंसी बढ़ती जा रही है। इसकी मेन प्रॉब्लम है फैमिली प्रॉब्लम्स को लेकर है या फिर उनकी कोई बीमारी है उसको लेकर है। आजकल जो गेम्स हैं, वीडियो गेम्स हैं, जैसे पबजी वगैरह है, वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे रिसेंटली कोटा के अंदर देखा होगा कि तीन लोग, तीन बच्चों ने जो है वो सुसाइड किया और वो वहाँ पर मेडिकल की तैयारी भी कर रहे थे। ऑलरेडी आई थिंक जो है इस बार वो सेलेक्ट भी हो चुके थे, लेकिन पबजी खेलने का जो उनका शुमार था, यानी कि उनका जो सुरूर था, वही उनको ले डूबा और उनको जो है सुसाइडर करने के लिए यहाँ पर क्या कर दिया, यानी कि गेम में हारने का मतलब वो समझता है कि हम, मैं दुनिया से हार गया हूँ, जबकि वो तो वर्चुअल लाइफ है, ओरिजिनल लाइफ जो है रियलिटी वो और कुछ है। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो इलेक्शन कमिश्नर को क्यों लताड़ लगाई है, क्यों यहाँ पर जो है उनको कहा है कि यस मैन मत बनिए आप, आप हमेशा यस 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 सर करते रहते हैं, आप काम नहीं करते हैं, काम को इंप्लीमेंट करना जरूरी है। तो why are reform in the system is required, system के अंदर आखिरकार रिफॉर्म की जरूरत ही क्या है, और लेकिन बार बार यस कहने का इनका क्या रीजन है वो हम लोग जानेंगे। सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार एक चुनाव आयुक्त ऐसा होना चाहिए जो निष्क्रिय, मतलब हाँ मां के बजाय एक स्टैंड ले, ठीक है, भले ही इसका मतलब अपने जीवन का बलिदान करना ही क्यों ना हो, मतलब ऐसे नहीं कि यस सर यस सर करता रहे और काम कुछ भी ना करे। तो भारत के चुनाव आयोग ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक स्वतंत्र और तटस्थ प्राधिकरण के रूप में अपने अनुकरणीय कार्य को जनता का विश्वास जो है अर्जित किया है। The election commission of India has earned public trust due to its exemplary work as an independent and neutral authority. तो एक स्वतंत्र निकाय के रूप में अपने आप को स्थापित किया है और यही उपलब्धि तो है जो है has been made possible because as a constitutional authority, क्योंकि एक संवैधानिक प्राधिकरण के रूप में इसने अपने आप को स्थापित किया। और बेसिकली इसके कामकाज करने की जो तरीका है उसमें हमेशा कभी भी जो है वो एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी जो है इसको कभी भी इंटरप्ट नहीं करता है, उसके बीच में कभी भी जो है इंटर जो है इंटरफेयर नहीं करता है, ठीक है।
अगर हम लोग बात करें सीईसी की, सीईसी और दो जो कमिश्नर होते हैं प्रधानमंत्री पीएमओ के द्वारा बुलाई गई एक ऑनलाइन बातचीत में शामिल हुए। पीएम के द्वारा अपना अभियान पूरा करने के बाद ही पैनल ने चुनाव प्रचार पर कोविड प्रतिबंध जो है वो लगाए हैं। भारत के संविधान ने सीईसी और दो जो इलेक्शन कमिश्नर है उनके कंधों पर जो है जारी जिम्मेदारियाँ, शक्तियाँ जो है वो उनको दी हैं। इनकी योग्यता के अलावा इनका करेक्टर जो है वो भी बड़ा मजबूत होना चाहिए, ठीक है। तो चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किए गए लोग खुद को बुलडोजर से चलने ना दें। मतलब बेसिकली ये है कि बेसिकली आप जो है वो एक निष्पक्ष व्यक्ति हैं, आपके पास में पावर जो है ज्यादा है, तो आप कहीं भी जो है वो किसी भी व्यक्ति के सामने दबे ना, एक इंडिपेंडेंट बॉडी के रूप में अपने आप को एस्टेब्लिश करें। चुनाव सरकार चुनाव आयुक्तों की स्वतंत्रता को अधिक महत्व नहीं देती है, जैसा कि मुख्य चुनाव आयुक्तों के कार्यकाल में आठ साल से अधिक से घटाकर केवल कुछ सौ दिन जो है 2004 के बाद किया गया है। पैंसठ के करीब किसी को चुनकर सरकार का यह आश्वासन देती है कि मनोनीत व्यक्ति पूरे छह साल की सेवा नहीं करता है। इस प्रकार स्वतंत्रता को जो है वो क्या करता है, कमजोर करता है। तो बेसिकली लगभग 65 ईयर एज के अंदर वो आगे छह साल काम करने के लिए भी तैयार होता है। ऐसी नियुक्तियों की निगरानी के लिए कानून के अभाव में भारत के संविधान की चुप्पी का सभी के द्वारा जो है फायदा उठाया जा रहा है। यदि ईसी और सीईसी मतलब इलेक्शन कमीशन और जो अन्य इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, तो सीईसी के पद के लिए ईसी के अलावा, इलेक्शन कमीशन के अलावा अन्य व्यक्तियों पर विचार करने के लिए कोई स्वतंत्र तंत्र जो है वो अभी है ही नहीं है। अदालत ने सरकार को पूर्व आईएएस अधिकारी अरुण गोयल की इलेक्शन कमीशन के रूप में नियुक्त नियुक्ति की फाइल पेश करने के लिए 24 घंटे का समय दिया ताकि यह पता चल सके कि इस नियुक्ति के लिए किस प्रक्रिया का पालन किया गया है। पंजाब कैडर के पूर्व आईएएस अधिकारी अरुण गोयल राजीव कुमार के सीईओ के रूप में सफल होने के लिए तैयार हैं, जब उनका कार्यकाल 2025 में समाप्त हो रहा है। सचिवों के पद पर सेवारत और सेवा निवृत्त अधिकारियों की एक सूची प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के विचारार्थ तैयार की जाती है। पीएम नामों पर विचार करने के बाद राष्ट्रपति को एक नोट के साथ एक नाम की जो है सिफारिश करते हैं। इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति में सीनियरिटी जो है उसका पालन किया जाता है और दोनों सीईसी के बीच में वो सबसे सीनियर मोस्ट पर्सन होता है। इस मुद्दे पर कॉन्स्टिट्यूशन में कोई जो है वो रिक्तता नहीं है, कोई no vacuum, there is no vacuum. यदि संविधान सभा में कई विचारों पर चर्चा के बावजूद संविधान एक स्थिति लेता है तो उस स्थिति का विरोध नहीं किया जा सकता है। शक्तियों के पृथक्करण को चुनौती नहीं दी जा सकती है क्योंकि यह संविधान की मूल विशेषता है। कार्यपालिका की स्वतंत्रता न्यायपालिका की स्वतंत्रता के समान ही पवित्र थी, ठीक है। बेसिकली हम लोग देखते हैं कि आप लोगों ने आर्टिकल नंबर 50 पढ़ा होगा। आर्टिकल नंबर 50 में लिखा हुआ है इन डीपीएसपी कि the different working of executive and judiciary, तो कार्यपालिका और न्यायपालिका जो है वो एक दूसरे से अलग है, दोनों एक दूसरे के काम में जो है वो दखल अंदाजी नहीं करती है और नहीं भी करनी चाहिए।
ठीक है, कोई इक्के दुक्के मामले को छोड़कर चुनाव आयोग की स्वतंत्रता के बारे में कोई शिकायत जो है वो नहीं आती है। अगर हम लोग बात करें तटस्थता की न्यूट्रलिटी की बात करें तो न्यूट्रलिटी जो है वो ये सुनिश्चित करने के लिए कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए भारत के मुख्य न्यायाधीश सहित एक नियुक्ति समिति है। देखिए बेसिकली न्यूट्रलिटी को जो है वो हम लोग साबित करने के लिए सीजीआई जो है उनके रिकमेंडेशन के ऊपर इनका अपॉइंटमेंट भी जो है वो किया जाता है। अगर हम लोग एक्सपर्ट्स की माने तो हालाँकि सुप्रीम कोर्ट का चुनाव आयोग को राजनीतिक दबाव से बचाने की आवश्यकता पर ज़ोर देना सही है, लेकिन जो अपॉइंटमेंट पैनल है उसमें सीजीआई की भागीदारी यह सुनिश्चित करती है कि बेसिकली उनको एक सीरियसली जो है वो अपॉइंट किया गया है उस पोस्ट के ऊपर। अगर हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया उस समिति में है जो सीबीआई निदेशक को चुनती है। तो सीबीआई के डायरेक्टर जिस प्रोसीजर से चुने जाते हैं उसी प्रोसीजर से इलेक्शन कमिश्नर और अन्य जो कमिश्नर हैं उनको क्या किया जाता है, इलेक्ट किया जाता है। आगे का रास्ता यह है कि सीधे तौर पर हम लोग बात करें तो एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी आपस में अलग होनी चाहिए। दैट्स एक सिंपल थिंग है। जैसे हम लोग बात करते हैं ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन के अंदर एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी कभी भी इंटरप्ट करती ही नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है कि दोनों का जो वर्किंग प्रोफ़ाइल है वो एक दूसरे के ऊपर क्या करता है, ओवरलैप करता है। तो अगर हम लोग न्यूट्रलिटी चाहते हैं, हम लोग चाहते हैं कि डिसीजंस के अंदर निष्पक्षता हो, तो इसके लिए डेमोक्रेसी के तहत टीएन सेशन की क्षमता वाले सी जो है उनकी आवश्यकता है। जिसे टीएन सेशन ने काम किया था, बहुत बड़े बदलाव किए थे चुनाव आयोग के अंदर, वैसे ही व्यक्तियों की जो है वो अब जो है आवश्यकता है। योग्यता के आधार पर नियुक्तियों की करीब एक करीब जो है वो प्रदान कर सकती है। ठीक है, तो बेसिकली उनकी जो अपॉइंटमेंट है, जैसे टीएन सेशन ने काम किया था, ठीक उसी प्रकार जो है आगे हमको भी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, there is no reason to change the arm's length relationship, यानी कि हाथ की लंबाई के संबंध। कहते हैं कि कानून के हाथ बहुत लंबे हैं, मतलब कुछ भी करने की एक पॉसिबिलिटी के लिए इंसान जो है कॉन्फिडेंस होता है कि जैसे मान लीजिए कि मैं ही हूँ या आप लोग हैं, आप लोगों को ये पता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो आप जो है वो कुछ ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस में रहते हैं। तो उसमें आप इंटरप्शन करने का भाव भी अपने आप में रखते हैं कि हाँ, मैं अगर किसी भी काम में करूँगा तो दूसरे काम में भी जो है दखलंदाजी कर सकता हूँ। संसद को यह तय करने और बहस करने की अनुमति दे कि नियुक्ति पैनल में सीजीआई या विपक्ष के नेता को शामिल किया जाए या नहीं किया जाए। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर सीजीआई की जो अपॉइंटमेंट, सीजीआई जो है वो उस अपॉइंटमेंट कमेटी के अंदर जो है वो शामिल है, जिसके अंदर सीईसी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अन्य जो है कमिश्नर्स की नियुक्ति की जाती है। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे इंडो ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक इकोनॉमिक ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे और रिसेंटली इसको मंजूरी भी दी गई है। जैसा कि आप लोग को पता होगा कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टू प्लस टू जो है वो मीटिंग होती है और यही मीटिंग जो है वो रशिया के साथ में, जापान के साथ में, यूएसए के साथ में और ऑस्ट्रेलिया के साथ में भी जो है वो इंडिया अब करने लग गया है।
जबकि शुरुआत में सबसे पहले ये टू प्लस टू मीटिंग जो है वो यूएसए के साथ में की गई थी, लेकिन अब जिन कंट्रीज़ को हम लोग कहते हैं कि ये कंट्रीज़ जो है, जैसे चाइना कहता है कि ये कंट्रीज़ बेसिकली एशियन नाटो कहता है है ना? इस चाइना जो है इनको क्या कहता है? जो है एशियन नाटो कहता है। लेकिन खैर, भारत और ऑस्ट्रेलिया के जो इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन है उसमें काफ़ी ज़्यादा सहयोग हो रहा है और रिसेंटली इसको अप्रूवल भी दी गई है। तो जानेंगे कॉन्टेक्स्ट क्या है, डील के लैंडमार्क्स क्या हैं, की फीचर्स हम लोग समझेंगे, और ये जो ट्रेड है वो क्या वाकई में पहली ट्रेड है या इससे पहले भी हम लोगों ने क्या ट्रेड किया है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में बैलेंस ऑफ़ पेमेंट क्या है, बैलेंस ऑफ़ ट्रेड क्या है, वो हम लोग इस लेक्चर में जानेंगे। तो ऑस्ट्रेलिया संसद ने भारत के लिए एक ऐतिहासिक क्षण में भारत ऑस्ट्रेलिया के आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते की जो है वो रिसेंटली मंजूरी दे दी है। Australia economic India Australia economic corporation and trade agreement ECTA को जो है वो मंजूरी दी गई है, अप्रूवल दी गई है। यह एक विकसित देश के साथ भारत के लिए इस तरह का पहला समझौता है। भारत ने ज्यादातर दक्षिण एशियाई देशों के साथ में जो है वो फ्री ट्रेड को लेकर एग्रीमेंट किए हैं, लेकिन अगर हम लोग देखें डेवलप्ड नेशंस के साथ में ऑस्ट्रेलिया जो है उसके साथ में एमओयू साइन करना ये भारत के लिए पहला अवसर होगा। इस सौदे में अगले पाँच वर्षों में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच द्विपक्षीय व्यापार को लगभग 50 बिलियन डॉलर तक बढ़ाने और स्टार्टअप अवस्था में कम से कम 10 लाख नौकरियाँ सृजित करने की क्षमता है। अन्य विकसित देशों के साथ भवि, साथ भविष्य के एफटीए के लिए मॉडल जो है वो प्रदान करें। 6000 से अधिक हम लोग की फीचर कर रहे हैं, यानी कि की फीचर जो है उनको कवर कर रहे हैं कि डील के अंदर बेसिकली क्या क्या हुआ है। 6000 से अधिक व्यापक क्षेत्रों जैसे कपड़ा है, ठीक है, उसके बाद लेदर है, फिर फर्नीचर है, जितने भी ऑर्नामेंट ज्वेलरी है, ठीक है, उनमें निर्यात के लिए ऑस्ट्रेलिया बाजार में जो है वो फ्री जो है वो क्या किया जाएगा, उनको वहाँ पर एक्सपोर्ट किया जाएगा, ड्यूटी फ्री होगा वो। भारत के लिए कई वस्तुओं के आयात मूल्य में जो है वो कम करें, क्योंकि भारत जो है इंपोर्ट करता है ऑस्ट्रेलिया से, उसके अंदर भी जो ड्यूटी है उसको कम किया जाए, ठीक है, और कॉम्पिटिटिव रेट्स जो हैं उस पर भारतीय भारतीय वाइन और ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियाई कोयले का जो है शुल्क मुक्त आयात हो, ठीक है। फिर हम लोग बात करते हैं मूवमेंट ऑफ ट्रेंड प्रोफेशनल्स की, क्योंकि भारत से ट्रेंड प्रोफेशनल जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर हमेशा जाते रहे हैं। तो बेसिकली योग यानी कि योगा जो है वो अपने आप में बहुत आजकल ज़्यादा ट्रेन कर रहा है, तो योगा टीचर्स भी जो हैं वो भी इंडिया से पहुँच रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और भारतीय रसोइये जितने भी कहते हैं कि शेफ हैं, है ना, तो वो भी जो है कहाँ पहुँच रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में। 1800 का वार्षिक कोटा अध्ययन के लिए, कार्य के लिए, वीजा के लिए ऑस्ट्रेलिया जाने वाले भारत के एक लाख से अधिक छात्रों के लिए प्रतिबद्धता जो है प्रदान करता है। डीटीएए का समाधान, ठीक है, मतलब जिसको हम लोग कहते हैं डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, उसका जो है वो बेसिकली क्या है कि डबल टैक्सेशन, यानी कि ऑस्ट्रेलिया ने भी कोई टैक्स टैक्स लिया और अगर वो प्रोडक्ट इंडिया में आ रहा है तो इंडिया पे टैक्स लगा रहा है, ये डबल टैक्सेशन है। तो व्यापार समझौते में से संबंधित लंबे समय से लंबे समय से जो है वो डीटीए का भी जो है समाधान करता है। ऑस्ट्रेलिया को भारत से निर्यात यानी कि निर्मित सामान जैसे पेट्रोलियम है, औषधियाँ हैं, हीरे हैं, आभूषण है, रेलवे कोच है, वाहन है, मिल्क चावल है, जो है वो ऑस्ट्रेलिया से इंडिया के अंदर आता है। और भारत का आयात है ऑस्ट्रेलिया से, इसके आयात का जो है वो बयासी प्रतिशत यानी कि एटी टू, एटी टू प्रतिशत जो है, एटी टू परसेंट, ठीक है, वो कोयला, ठीक है, सोना, तांबा जो है, एल्यूमिनियम अलॉय जो है वो आते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स, जितनी भी जो हम लोग बात करते हैं एलपीजीज की बात करते हैं, लिक्विफाइड एलएनजी की बात करते हैं, मैग्नीज की, मैग्नीज और की बात करते हैं, एल्यूमिनियम वेस्ट की बात करते हैं, पिगमेंट्स की बात करते हैं, लेंटिल्स की बात करते हैं, तो ये सब जो है वो हम लोग क्या करते हैं, ये भारत का आयात है, ठीक है। तो बेसिकली जो की फीचर्स हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में वो रिसेंटली हुए हैं, एमओयू साइन हुआ है और कहीं ना कहीं भारत के लिए पहला ये कदम होगा कि भारत ने किसी डेवलप्ड नेशन के साथ में ये एमओयू साइन किया है फ्री एग्रीमेंट को लेकर। वैसे अमूमन आप लोग आसियान के साथ में ये एग्रीमेंट्स देखते हैं, साउथ जो रीजन है, साउथ एशियन की जो कंट्रीज है उनके साथ में होता है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया के साथ में पहली बार हुआ है, आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन डे की। देखिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बेसिकली बनना शुरू हुआ था 9 दिसंबर, 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से, ठीक है। लेकिन जब 26 नवंबर की डेट आती है तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक वो पूरा पूरा बनकर तैयार हो जाता है, ठीक है। अब बेसिकली इसमें टाइम पीरियड कितना लगा है, तो टाइम पीरियड जो है वो हम लोग कह सकते हैं कि 2 वर्ष 11 माह 18 दिन का समय जो है वो इसमें लगा, ठीक है। ये 1946 है, तो 1946 से लेकर ये जो है वो 1949 तक, और फिर 26 नवंबर को हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पार्शियली इंप्लीमेंट भी होता है। तो 26 नवंबर की जो डेट है वो पहले विधि दिवस के रूप में मनाई जाती थी, ठीक है, विधि दिवस के रूप में मनाई जाती थी, लॉ डे जो है उसके रूप में सेलिब्रेट किया जाता था, ठीक है। लेकिन 2015 के अंदर एक स्पेशल जो है वो मीटिंग बुलाई गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पार्लियामेंट की, और 2015 में डिसाइड किया गया कि जो पहले हम लोग मना रहे थे लॉ डे हम लोग मना रहे थे, ठीक है, उसको कॉन्स्टिट्यूशन डे के अंदर हम लोग कन्वर्ट करेंगे, विधि दिवस को हम लोग संविधान दिवस के रूप में मनाएँगे। तो 2015 से अगर हम लोग बात करें तो 7 बार जो है वो आप लोग, हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन डे जो है वो मना चुके हैं, ठीक है। चलिए तो बात करेंगे सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की। Constitution has clear imprint on day by day life, ठीक है। वीकनेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की हम लोग बात करेंगे, चेंजेस की बात करेंगे, डेस्पाइट अमेंडमेंट्स, अमेंडमेंट्स की बात करेंगे और कंक्लूजन पर आएँगे। तो भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा के द्वारा हम भारत के लोग के लिए अपनाया गया था, मतलब भारतीय को जो है समर्पित कर दिया गया था। लंबे समय तक किसी का ध्यान नहीं जाने के बाद 2015 से इस दिन को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाने लगा।
संविधान को अपनाए जाने के बेहतर से अधिक वर्षों के बाद भारत का संविधान उस ढांचे के रूप में कार्य करना जारी रखता है, जिसके भीतर हमारे देश की सरकार संचालित है। एक अन्य प्रमाण यह है कि इसमें सौ से अधिक बार संशोधन करने के बावजूद राजनीतिक और न्यायिक परिपक्वता के कारण इसमें मूल मूल आधार जो है अपरिवर्तन रहे हैं। बट बेसिकली हमने इसको केवल अमेंडमेंट किया है, कोई भी ह्यूज जो है वो इसमें चेंजेस नहीं किए हैं। ठीक है, चलिए 9 दिसंबर 1946 को फ़र्स्ट मीटिंग जो है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की होती है और 29 अगस्त उन्नीस को जो प्रारूप समिति है उसको भी गठित किया जाता है। इसमें कुल सात सदस्य थे और भीमराव अंबेडकर जो थे वो इसके अध्यक्ष थे। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वो परमानेंट इसके प्रेसिडेंट बनते हैं, जबकि इससे पहले डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो है उनको टेम्परेरी जो है वो अध्यक्ष बनाया जाता है। 13 दिसंबर को जैसे कि आप लोगों को पता है कि 13 दिसंबर को जवाहरलाल नेहरू ने एक प्रस्तावना जो है वो भी रखी थी, है ना, जिसको हम लोग कहते हैं उद्देश्य प्रस्ताव, ऑब्जेक्टिव मोशन, लेकिन उस समय वो पास नहीं हुआ था, संविधान सभा के द्वारा खारिज कर दिया गया था और 22 जनवरी को संविधान सभा के द्वारा जो है वो उसको अपनाया गया था, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ड्राफ्टिंग जो है वो कंप्लीट हुई है और उसके बाद में 24 जनवरी 1950, ठीक है, तो जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हैंड रिटन जो है वो लिखा गया है। 2000 अमेंडमेंट्स जो हैं वो अब तक फाइनलाइज हुए हैं। मतलब जैसे तो हम लोग तो देखते हैं कि 105 जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुए हैं, लेकिन छोटे मोटे जो है अगर हम लोग माने तो इसको हम लोग इस तरीके से काउंट कर सकते हैं। तो 26 जनवरी को लीगली जो है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एप्लीकेबल हुआ था, उस दिन एनफोर्स में आया था और दो महीने 11 वर्ष 18 दिन इसके अंदर लगे थे। अगर हम लोग सोर्सेज की बात करें तो 1918 के अधिकारों की घोषणा जो है वो की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मांग की कि नागरिक और राजनीतिक अधिकारों में जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार, प्रेस और संघ की स्वतंत्रता का अधिकार शामिल है और इन सभी को भारत सरकार अधिनियम 1919 में शामिल किया जाना ज़रूरी है। अठारह में तिलक का स्वराज विधेयक, जिसमें सीधे तौर पर पहली बार जो है वो संविधान सभा की कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड की गई। 1931 में कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों यानी फंडामेंटल राइट्स और जितने भी इकोनॉमिकल चेंजेस हैं उसके लिए जो है वो संकल्प पारित किया गया था। अगर हम लोग सोर्सेज की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 सबसे बड़ा सोर्स है। जैसे हम लोग पीसीएस की बात करते हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन आज जो हम लोग देखते हैं, फिर फेडरल स्कीम्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स हैं, जुडिशरी है, इमरजेंसी प्रोविजंस है, ऑफ़िस ऑफ़ गवर्नर है, ये सब गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है। और मेनली रोल जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट का है। तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन जो है वहाँ से हमने बहुत कुछ लिया है, पार्लियामेंट जो है गवर्नमेंट लिया है, रूल ऑफ़ लॉ लिया है, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर लिया है, सिंगल सिटीजनशिप लिया है, प्रोग्रेटिव रिट्स लिया है, कैबिनेट सिस्टम लिया है, बाइकैमरल लिया है, पार्लियामेंट्री। तो ये जो है वो स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग जितनी भी तैयारी करने वाले हैं वनडे एग्जाम्स की, वो आप लोग इस स्लाइड को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। फ्रेंच से हमने लिया है, फ्रांस से, यूएस से लिया है, देखिए पूरा लंबी की लंबी कतार जो है वो लगी हुई है। ठीक है, चलिए फिर हम लोग बात करते हैं constitution has clear imprint on day by day life, यानी कि हम लोग की डे बाय डे लाइफ के अंदर जो है वो कहीं ना कहीं पूरा हेल्प करता है, जैसे freedom of movement, freedom of expression, freedom of choose a calling of our liking, यानी कि पसंद के व्यवसाय को चुनने का अधिकार है, ठीक है। फिर फ्रीडम ऑफ टू बाय, कुछ भी खरीदने का अधिकार है। Freedom to wear garments of our choice, कपड़े पहनने का भी हमारे पास में अधिकार है। और ये डे बाय डे के लाइफ के अंदर ही है, हम लोग कुछ भी खरीदते हैं, कुछ भी पहनते हैं, तो हमारी डे बाय डे लाइफ के अंदर भी इंक्लूड होता है, ठीक है। वीकनेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, मानव सोच और व्यवहार में बदलाव लाने के लिए कानून एक कमजोर स्रोत है, ठीक है, सोर्स है, इसलिए संविधान ने सभी भारतीयों को समान घोषित किया है। इस तरह घोषणा के दिन से समानता प्रबल नहीं होती है, ठीक है। मतलब जैसे कि हमने इसको जो है इंप्लीमेंट कर दिया तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमने जो है वो इक्वलिटी, जस्टिस, वो सबको जो है वो वहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया है। इसके लिए डे बाय डे जो है वो वर्क करना भी पड़ता है। पुअर अवेयरनेस की हम लोग बात करें तो संवैधानिक मूल्य जैसे महिलाओं के लिए सम्मान है, कमजोरी और नम्र के प्रति सहानुभूति, किसी व्यक्ति के मूल्य को मापने के लिए दहेज, जाति और पंथ को आधार के रूप में अस्वीकार करना शायद ही कभी अभ्यास जो है वो किया जाता है, ठीक है। स्कूल स्तर पर संविधान पर शायद ही कोई ध्यान देता है, ठीक है। इसको बेसिकली हम लोग कहते हैं कि ये थर्ड यानी कि टर्शरी एजुकेशन के तौर पर जो है वो हम लोग इसको अपनाते हैं। तो not to speak of tertiary education, ठीक है। तो इसको तो जो तीसरी जो शिक्षा है उसको जो है करार करने की जरूरत नहीं है, इसको प्राइमरी जो है उसके लिस्ट के अंदर रखना चाहिए। भारत के संविधान को एक बंद और स्थिर नियम जो है पुस्तिका के बजाय एक जीवित दस्तावेज जो है वो कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि बार बार अमेंडमेंट्स इसमें होते हैं, आवश्यकता के अनुसार देश के अंदर जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, इसमें चेंजेस करते हैं। तो भारतीय संविधान के अगर भाग 20 में देखें तो आर्टिकल 368 में संशोधन की प्रक्रिया जो है निर्धारित है और वही संविधान को क्या बनाती है, जीवंत बनाती है। संविधान सभा के अंदर दूरदर्शिता है। सोचकर देखिए कि जब 1949 के अंदर संविधान जब लागू हुआ था, 50 के अंदर लागू हुआ पूर्ण रूप से, तब से लेकर आज तक जो है वो संविधान बहुत अच्छे से बना हुआ है। जबकि अगर हम लोग हमारे पड़ोसी देश की बात करें तो पाकिस्तान ने जो है वो चार बार अपना संविधान जो है वो क्रिएट कर लिया है, बना लिया है, चेंजेस कर लिए हैं। तो बेसिकली बात यह है कि हमारा संविधान जो है वो क्या है, दूरदर्शी है, ठीक है। फिर कुछ हम लोग अमेंडमेंट्स की बात करें, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन की अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों ने केशवानंद भारती जो केस है वो सुना होगा। तो केशवानंद भारती केस की बात करें 1973 का, या फिर S I S R Bommai case की हम लोग बात करें 1994 का, उसमें जो है वो हमेशा बेसिक स्ट्रक्चर की बात की गई है। तो जब आप, जब आपने पढ़ा होगा कि आ, सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच जो है वो निर्धारित की गई थी, तेरह न्यायाधीश उसमें थे केशवानंद भारती वाद में, उसमें कहा गया था कि संसद जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट जो है वो करने की पावर है, लेकिन वो बस ये ध्यान रखे कि कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो चेंज ना हो जाए।
ठीक है, चलिए फिर हम लोग बात करते हैं कि मैच्योरिटी ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप, जितने भी राजनीतिक, जो राजनीतिक व्यक्ति हैं उनकी मैच्योरिटी, मैच्योर लीडरशिप जो है उसकी भी जरूरत है। ठीक है, तो राजनीतिक दलों, राजनीतिक नेताओं, सरकार और संसद की एक अनुल्लंघनीय बुनियादी संरचना, ठीक है, जिसको हम लोग कह रहे हैं कि इनऑर्बल बेसिक स्ट्रक्चर, ठीक है, इसके विचार को स्वीकार किया जाना चाहिए और इसको जो है इसका पालन भी किया जाना चाहिए। तब तक कि जब संविधान की समीक्षा की बात होती है तब भी कवायद बुनियादी ढांचे के सिद्धांत की तय सीमा को पार जो है वो नहीं कर पाती है। भारतीय संविधान समाज की बदलती जरूरतों के अनुसार संशोधनों की आवश्यकता को स्वीकार करता है। समाज में इतने सारे बदलावों के बाद भी संविधान गतिशील होने की क्षमता, व्याख्याओं के लिए खुला रहने और बदलती स्थिति का जवाब देने की क्षमता के कारण प्रभावी ढंग से काम कर रहा है। व्याख्याओं में पर्याप्त लचीलापन जो है वो रहा है, हमेशा जो है वो जो है इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रही है। जब भी कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसका इंटरप्रिटेशन होता है तो फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो दिखाई जाती है। समाज उन्हीं के अनुसार प्रयोग जो है उनको करता है। एक संविधान जो लोकतंत्र की रक्षा करता है, डेमोक्रेसी का बिल्कुल जो है उसको क्या करता है, डिफेंड करता है, फिर भी प्रथाओं के विकास की अनुमति देता है, न केवल टिकाऊ बल्कि नागरिकों के सम्मान की वस्तु भी बन जाता है। मतलब बेसिकली नागरिकों के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन साबित होता है। अगर हम लोग कंक्लूजन की बात करें तो संविधान लोगों को उतना ही सशक्त बनाता है जितना कि लोग संविधान को सशक्त करते हैं। मतलब हम लोग जितना कॉन्स्टिट्यूशन को तवज्जो देंगे, कॉन्स्टिट्यूशन हमको उतना ही जो है वो पावरफुल बनाएगा। जैसे हम लोग रिट की बात करते हैं, आर्टिकल 32, टू टू सिक्स, तो ये बेसिकली सिटीजन्स को जो है वो एक पावर प्रोवाइड करते हैं कि आपके अगर फंडामेंटल राइट्स जो है वो अबोलिश हो रहे हैं तो आप जो है वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकते हैं। तो हमने अगर कॉन्स्टिट्यूशन का सम्मान किया है, हम उसके बारे में जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो भी हमको क्या करता है, एक अच्छी तवज्जो देता है। ठीक है, तो बेसिकली यही इसके कंक्लूजन के अंदर था। ये टॉपिक जो है वो बड़ा जबरदस्त है, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन डे वाला। तो जितने भी जो लोग थे संविधान सभा के अंदर, उनके अंदर दूरदर्शिता थी, बहुत लंबी वो सोच रखते थे, बुद्धिमत्ता, सरलता, वो सब बातें जो थी उनके अंदर देखी गई थी। चलिए जीएम मस्टर्ड की हम लोग बात करते करेंगे। जी जो है जेनेटिकली मॉडिफाइड, तो बेसिकली सरसों के लिए बेसिकली इतनी जल्दी क्या हो रही है, जैसे जीएम क्रॉप्स की हम लोग बात करें तो जीएम जो है कॉटन, ठीक है, ब्रिंजल है ना, वो जो है हम लोग फसलें देखते हैं। तो आज जो है बेसिकली जीएम फसलों की क्या इतनी ज़्यादा ज़रूरत है? देखिए बेसिकली हमारे इंडिया के अंदर पॉपुलेशन ज़्यादा है और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन भी होना चाहिए, लेकिन उतना है नहीं क्योंकि हमने पॉपुलेशन जो है बहुत ज़्यादा खड़ी कर दी है। तो अगर उसके अकॉर्डिंग पॉपुलेशन जो है, सॉरी प्रोडक्शन नहीं होगा तो प्रॉब्लम आ सकती है। उसी प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए जीएम जो है जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स हैं इनकी हेल्प ली जाती है। तो बैकग्राउंड की बात करेंगे और क्या कंसर्न रेज हुआ है वो हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या होता है कि सरसों सरसों का इनकी जो नाम है वो आप लोग देख सकते हैं डी एम एच इलेवन ठीक है? डी एम एच इलेवन जो है एक हाइब्रिड इस फ़सल का नाम है। तो भारत में पर्यावरणीय रूप से जारी करने के मंजूर के लिए जेनेटिकली इंजीनियरिंग जो है अप्रेजल कमेटी की हालिया सिफारिश पर विशेषज्ञ चिंता जो है वो जता रहे हैं, क्योंकि क्या वाकई में जीएम मस्टर्ड जो है इसकी ज़रूरत है? काफ़ी चिंता जो है ज़ाहिर की गई है। खाद्य तेल के लिए भारत का बढ़ता आयात बिल जो है वो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, क्योंकि हम लोग जो है वो एडिबल ऑयल जो है उनका बहुत ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं और इसी इंपोर्ट को कम करने के लिए हम लोग रुख कर रहे हैं जीएम मॉडिफाइड फ़सलों की ओर। इकतीस मार्च 2022 को समाप्त होने वाले वित्तीय वर्ष में, ठीक है, यानी अब तो 2023 में समाप्त होगा, देश ने 14.14.5 मिलियन टन आयात करते हुए केवल 8.5 टू 9 मिलियन टन जो है वो एडिबल ऑयल जो है इसका उत्पादन किया है। तो हम लोग जितना आयात करते हैं, ठीक है, उसका केवल आधा ही जो है वो हम लोग क्या कर पाते हैं, अपने देश के अंदर प्रोडक्शन उसका कर पाते हैं। जिसके परिणाम स्वरूप हमारा जो फॉरेन जो एक्सचेंज आउटफ्लो है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। तो वो लगभग 18.99 बिलियन डॉलर जो है वो पहुँच चुका है। डीएमएच 11 हाइब्रिड की बात करें तो इसे डीयू के centre of genetic manipulation of crop plant के अंदर जो है वो तैयार किया गया है, उनके द्वारा विकसित किया गया है। जो दो एलियन जीन जो है, ठीक है, बॉर्नेज और बॉर स्टार के हाइब्रिडाइजेशन की प्रक्रिया के द्वारा बेसिलस एमाई लोलिफिक्शेंस नामक मिट्टी के जो बैक्टीरियाज होते हैं उनसे जो है अलग किया गया था। फिर इनको हाइब्रिड करवाया गया। तो हाइब्रिड करवाने के बाद एक नई प्रजाति जो है वो सामने निकल कर आती है, जिसकी प्रोडक्शन रेट जो है वो 28 परसेंट ज़्यादा है, औसत से 28 परसेंट जो है वो उसमें वृद्धि दिखाई देती है। और आईसीएआर जो है, council of agriculture research, Indian council of agriculture research जो है उसके द्वारा ये भी बताया गया है। अगर हम लोग बात करें जीईसीए की, जीईएसी की, यह पर्यावरण में जीएम जितने भी उत्पाद हैं, ठीक है, जिनको खतरनाक माना जाता है आमतौर पर, रिलीज से संबंधित प्रस्तावों के मूल्यांकन के लिए जिम्मेदार निकाय है। डीएमएच इलेवन जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं मस्टर्ड के लिए, इसके मामले में इसने डीएमएच इलेवन के बीज उत्पादन और वाणिज्यिक यानी कमर्शियल जो रिलीज है इसके परीक्षण के लिए पर्यावरण को जारी करने की सिफारिश भी कर दी है। मतलब एक रिपोर्ट जो है वो बेसिकली इसके अंदर बनाई जाएगी। डीएमएच इलेवन, डीएमएच इलेवन से क्या मतलब है? यह है जीएम क्रॉप मस्टर्ड की बात की जा रही है, उसका एक नाम दिया गया है। जारी करने के संभावित रूप से हानिकारक दीर्घकालीन पारिस्थितिक पारिस्थितिक यानी इकोलॉजिकल और इसके इकोनॉमिक जो है वो रिजल्ट्स हो सकते हैं। खाद्य पर्यावरण सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अनिवार्य परीक्षणों का विवरण पर्यावरण जारी करने से पहले एक शर्त सार्वजनिक नहीं किया गया है। डीएमएच इलेवन का उपयोग करने के संभावित सामाजिक और आर्थिक लाभों का विस्तृत दीर्घ मूल्यांकन जो है वो किया जाना बाकी है। जीएम सरसों खरपतवार सहिष्णु होने के कारण निराई में लगे मैनुअल श्रम के विस्थापन का कारण जो है वो बनेगा। इस निराई गुड़ाई हम लोग करते हैं, खुदाई वगैरह की जाती है, तो बेसिकली वहाँ पर भी जो है वो ह्यूमन पावर जो है वो काम करती है, मैनुअल लेबर जो है वो एंगेज होती है उसके अंदर।
नई प्रणाली से मधुमक्खियों की आबादी को खतरा हो सकता है क्योंकि सरसों के फूल मधुमक्खी के लिए अमृत का स्रोत हैं। लेकिन जो सरसों मस्टर्ड पहले था, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग मधुमक्खियाँ थी। अब सरसों बदल जाएगा तो मधुमक्खियाँ थोड़ा ना बदल जाएँगी। तो ये सबसे बड़ा कंसर्न जो है सामने निकल कर आ रहा है। फिर हम लोग बात करें कि बेसिकली हर्बिसाइड जो है शाकनाशी के किसी भी फॉर्मुलेशन का उपयोग केवल नियंत्रित और निर्दिष्ट परिस्थितियों में करने की सिफारिश जो है वो की जाती है। मतलब एक एक प्रॉपर वे के अंदर हम लोग उसका यूज़ करें। किसान के खेत में खेती करने के लिए जो हर्बिसाइड्स हैं, उनके किसी भी सूत्रीकरण के उपयोग की अनुमति नहीं है। तो बेसिकली फार्मर्स के फार्मर फ़ील्ड के अंदर किसी भी तरीके के कोई भी केमिकल्स वगैरह कुछ भी जो है यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मधुमक्खियों पर के प्रभाव के संबंध में तो बेसिकली इसी कंसर्न को लेकर जो है ये मामला सामने आया है, क्योंकि सरसों का फूल और मधुमक्खी का रिलेशन जो है वो बड़ा पुराना है, क्योंकि मधुमक्खी शहद बनाएगी और फिर शहद की क्वालिटी में भी चेंजेस आएँगे। तो कंसर्न जो है वो एक दूसरे से जुड़ता है। तो डीएमएच इलेवन सरसों के विकास और परीक्षण में काफ़ी समय और प्रयास संसाधन लगे हैं। हालाँकि मौजूदा निवेश से हमें जीएम सरसों से उत्पन्न जोखिमों की गहन जाँच करने से हतोत्साहित जो है नहीं होना चाहिए। मतलब बहुत अच्छे से इसकी जाँच करनी चाहिए कि क्या इसके नेगेटिव इंपैक्ट्स हो सकते हैं। तब जाकर हम लोग इसको एनवायरमेंटली जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। नहीं तो इसके बहुत ज़्यादा जो है वो डेंजरस इसके रिजल्ट्स हो सकते हैं। चलिए आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग को लेक्चर कैसा लगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, Deepak Indora zero two one Telegram channel है दीपक इंदौरा ऑफिशियल। आप लोग को लेक्चर्स की पीडीएफ और दूसरे लेक्चर भी जो है वो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो आप लोग इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन के अंदर, लेकिन StudyGlows को आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नॉलेज इज़ पावर, ये हमारी टैगलाइन है। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों से मुलाकात होगी दिसंबर के फ़र्स्ट वीक के साथ पे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.